हेलो स्ट्रेंट्स स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल पिजिक्स पे इस्ट्रेंट्स चैनल को फटापर से सबस्कार कीजिए और पास में एक बेल आएगा ना उसे प्रेस कीजिए ताकि जब भी नए वीडियो प्रोड करूंगा उसकी नोटिफिक्शन आपको मि कि स्ट्रेंट्स पिजिलिक क्लास में आपके उसकाश्थ की बारे में चार्ज की प्रोपर्टी किस शर्च से रमें चार्ज बोर्य को चार्ज कर सकते हैं हिए और लीकट्र अप्पड्रॉसकोप यह हम अजय करें कुलाम स्लो और वैक्टर फॉम अफ कुलाम स्लो यह दोनों ही इंपोटन टॉपिक है आपके एक्जाम के रिस्पेक्टिव से सो आएए स्टार्ट करते हैं देखिए स्ट्रेट कुलाम स्लो की थोड़ी हम स्ट्री देख लेते हैं देखिए एक फ्रांच फिजिसियस ते देखिए चार्स अगस्तिन कुलाम इन्होंने क्या किया तो स्मॉल चार्ज बोड़ी के बीच में एकस्परिमेंट के दुरू electric force को मैजर किया है और उसके बाद मैंनों इक statement दिया और उसे हम बोलते है कुलाम इसको अब देखिए जैने क्या hell a 아 okay the force of attraction और repuls implant. देखिए attraction और repulsion बुला हुआ न तो समझे इसको कियसे हमें पता है जब भी कोई दो सेम चार्ज की बोड़ी हो थी हैं उन建 셋 घ्तेफेर्टिव की और आप ऊपाउस्ट क्या एं ही एं बनागेऊ attraction or repulsion the force of attraction or repulsion between two stationary point charge is proportional to product of charges and inversely proportional to square of distance to square of distance between them अब देखिए इसको समझ लें तो देखिए हमने क्या किया दो चार्ज कंसिडर की Q1 और Q2 ठीक है और दोनों को जो बीच की distance हमने कंसिडर की वो कंसिडर की strength दोनों की जो distance है वो हमने कंसिडर की है महां लिजिए distance है R यह लिजिए R अब देखिए दोनों चार्ज भी दूसरी के लगेगा तो देखिए force on Q1 due to Q2 that is denoted by F12 vector और force on Q2 due to Q1 is F21 vector इस direction में और दूसरा इस direction में अब इस दोनों ही जो force है तो magnitude में है same लेकिन direction की opposite तो magnitude सेम है तो इनको में देखिए अगर मैं magnitude में represent करूँ इस F12 vector का mode ले लूँ तो इस magnitude हो गया similarly यहां पर अगर में देखूँ तो F21 vector का mode तो वो इकोल हो गया F के है खिक है अब यह statement पर लगे अगरा देखिए force is proportional to product of charges चार्ज Q1 and Q2 है तो force proportional Q1 and Q2 का product के ठीक है तो मैंने कर दिया पहली बात लिए दूसरा point क्या है जो force है वो इन दोनों के बीच में distance है क्या है और उसके square के inversely proportional है यह जो square के inversely कर दिया अब इन दोनों का बतर समझें अगर charge की value बढ़ती है तो force भी बढ़ता है लेकिन अगर distance के respective में देखें तो distance बढ़ने पर force घड़ता है यह तो आप समझ भी सकते हो दो बोड़ी जाए चार्ज बोड़ी है दो टू लेकर जाओ मतन की बीच में force की value घटेगी क्यों distance बढ़ रही है तो एक की बीच में force का influence होगा और कम हो जाएगा ठीक है तो समझ गी सिसको अब देखिए मैं इसको कैसे लिगा हूं दुनों को proportional to q1 q2 upon r2 सबस्क्राइब बढ़ना प्रपोर्शन को तो आप जाना है तुमां concept q1 q2 upon r2 ठीक है इतना के लिए रहें मेरे साथ सबस्क्राइब रोल नहीं चीए आगे आए लिए इसको आपको जान में रखना है आगे देखिए यहां पे जो के है वो है constant लेकिन यह universal constant नहीं है इसकी वेल्यू डिपेंड करती है किस पर depends on depends on medium मेडियम नहीं रखें के की वेल्यू कितनी होती है वह पुर्टिकुलर वेल्यू होती है नाइन इंट्ट्री पावर नाइन यूनिट के नेगले की देवह यहां सेखिएगी नुटर्ण मेटर स्पर नुटर्ण मेटर स्पर प्रण नीचे जाए तो प्रण अभी जो वेल्यू है यह अच्छो वैक्यों और फ्री स्पेक्स यानि एर दोनों के लिए यही वेल्यू होती है नाइन इंट्रेंट और नाइन आपको ध्यान अटेस को याद करना है ठीक्स है ठीक है वैसे एर के लिए तोड़ी से चेंज ह प्रण आपके विजन देख लेकर देखने इसमें जो फोर्स होगा दो चार्ज की बीच में दोनों चार्ज होगा प्रड़क के तो फर्पोर्शन होगा ठीक है और जो उनके बीच में डिस्टेंस जो की आ रहा है उसके इसकोर्स को पर दिए रिख यह हुदा है इसकी बाद कि आपके निकाल के लिए बिल्कुल प्रॉपर तरीक से स्टेडिकरों माइस्ट्वेंट ताकि आप प्रॉपर नौट्स वनास को कि आए आजबेखें कि चलते हैं क्या होता है जो देखें इस के में वटना देख लेते हैं जो के है इसकी वेलियु होती है 1 upon 4 by epsilon node अब ये तो मैं पता है constant है लेकिन इसे बोलते है permittivity of किसकी permittivity of vacuum और air दोनों के लिए हम यही युज़ करते है epsilon node ठीक है और epsilon node की value क्या होती है वो होती है 8.85 इंटू 10 पौर माइनस 12 कुलान स्वेर पौन न्यूटन मिटर स्कूर यह होती है epsilon node की value आपको ध्याह में रखने पड़ेगी यह भी ठीक है लेकिन numerical mostly हम यही वेली जी मिलेंगे ध्याह लगिया अब देखिए आते हैं हमारे force के formula देखिए यहां पर F क्या कहता है F कहता है K Q1 Q2 upon R तो यहां पर हम देखें F और R वेलेसन तो यह था इसका मतलब यह चो low है उसे बोलते है inverse square low यानि वो last low inverse square low को follow करता है student दान अजिए इसका मतलब क्या है अब एडिस्टेंस बढ़ी तो force घटा distance घटी तो force बढ़ेगा एक दुसरे के पुड़िटे अब हम देखते हैं R और F की बीच में relation आप इसको नोट कर लीजी F और R की बीच में आप और R की बीच में आप कर देखी है graph के थूँ तो देखेंगे समझेंगे हमने क्या समझा कि अगर R की value बढ़ती है तो F की value बढ़ती है तो ये मेरी R क्या है distance और हमने यहां ले लिया F force और ये very distance तो distance इस तरस बढ़ती है force तरस बढ़ता है अब experiment मालीजिए very distance बढ़ना साथ होती है जैसे सब distance बढ़ेगी तो force की value बढ़ेगी तो देखी ये force है मालीजिए तो distance साथ अथ मेरा force की value डढ़ती है ये हो गया मेरा curve distance और force के बीच में ठीक है ये हमारा है force आप इनको properly mention कर लीजिए के चली नोट कर लीजिए बढ़ावाट आगे बीचल लाए बढ़ेगो ये हमारा collapse लो है तो फिर से एक बार क्लिक रिविजन इस्ट्वेंट collapse लो क्या कहता है कि जो कोई भी दो charge बोड़ी होती है उनके बीच में जो force of attraction और repulsion होता है वो उन दोनों charges के तो proportion होता है लेकिन उनके बीच के जो distance होती है उसके square के inversally proportion होता है और ये देखी है ये हमने दोनों लिख दिया ये बाद में सोल कर रखा आपके ठीक है तो जहाना आप चले आगे जो अपना next topic है वो है वेक्टर फॉर्म ओफ फुलांब स्लोप देखिए उसको देखेंगे पॉर्ड़ी तो ये तोड़ा इंपोर्टेंट इस्ट्रेंट वेक्टर फॉर्म ओप्लांब स्लोप में जबेंचा अफॉर्ड कि याँ आप बच्चे की आप वेक्टर-फॉर्म ओफแลze देखिए वेक्टर फोर्मों प्लाउस को इसको देख लगें देखिए स्ट्रेंट हमने क्या इसकी यह दो चार्ज वही सेम Q1 और दूसरा कर लिए हमने Q2 और दोनों चार्ज एक दूसरे से अब इस्ट्रेंट्स वही बात दोनों चार्ज एक दूसरे लगाएंगे तो देखिए कैसे लगाएंगे सबोज कीज़ लिए स्ट्रेंट्स कि force on Q1 due to Q2 याह थी आप ने कंसिड़र किया F12 स्ट्रेंट्स याथि याथि Q1 का Q2 दोना से force होगा वह क्या है अब नihu कंस्ट्र लिए उसका F12 एंड एक फॉर्स वन दिए प्टीव नेट इस प्टीव नेट टीव एक इतना ठीक है चलिए अब आपको एक छोट दा पॉंट देखें इस प्रेंट जो यह दो फोर्स लगते हैं आप पर यह खुलाम नहीं कहीं दिए बाद रहां आपको फोर्स इस पर्स एक्स अलॉंग दो आपको न्यूंग जो किस्ता दुकारी करते हैं वर्क प्रत देगें इस एक्स अलॉंग लाइन जोइन जोइनिंग अ विए ब्स सेंटर्स Centers of Charges इसका मतलब क्या हुआ देखे कि यह जो force बात कर रहे हैं कि 1 और Q2 पर यह दोनो force दोनो charge को जो center से जो line इनको मिला रही है देखे दो charge है कि 1 और Q2 इनके centers को जो line जो इन कर रही है इसके along ही force लगएगा इस तरह से और इस तरह से ऐसे नहीं कि force ऐसे लग जाएगा ऐसे लग जाएगा इस तरह से लग जाएगा ऐसा नहीं होगा इस इन दोनों को मिलाने वाले जो line होगी उसी के along force लगएगा इसलिए और यह गुलाम ने का अब आज़े देखते हैं स्टार्ट करते हैं और आज़े क्या आज़े कर दो कर सकते हैं क्या लिकिन ये फोर्स की वेलियू के क्यूए टू टू अपॉन आ इस पर लाउं सुल रिख दी लेकिन इस पर ये तो सिर्फ अबे तक चो लिखा हूं मैगनीटूड है हमें तो लोग को वैक्टर फोर्म में रेप्रजेंट करना है तो वैक्टर फोर्म में तो हमें डार्रिक किसी भी force की direction को represent किसी भी vector quantity की direction को represent करता है unit vector तो इस M12 को represent कोई करेगा यह direction कोई से होगी 221 तो क्या होगा R21 cape यानि भी एक तरस देहा जाए तो जो R21 cape है वो इस force को represent करेगा इस direction कोई अब इस्टुनेंट इस force का displacement vector क्या होगा है यह भी देख लो displacement vector हम के सबरें 2 से 1 की ओर तो displacement क्या होता है final minus initial तो final क्या है 1 और 2 क्या है initial तो R1 vector minus R2 vector यह displacement इस direction की इस F12 की लिए होगे यह ठीक है similarly अगर हम जैसे F21 की बात करेंगे तो इस का इनट वेक्टर की direction जाएगा 1 से 2 की हो तो यह R12 के को direction यह displacement vector क्या होगा इसका R2 vector minus R1 vector होई initial से final ठीक है यह आपको दान में रखना है इतना clear चलिए आगे चलते हैं इस इस force का unit vector है क्या लिए आपने R21 के तो R21 के चीक है अब देगे इस ट्रेंट यूनिट वेक्टर का एक फोर्मुला होता है तो यहां पर अगर R21 का निकालेंगे तो इसलिए क्या हो जाएगा R21 के यह unit vector equal to R21 vector upon R21 vector का mode इसको यहां लिख सकते है पर इसका तो mode है ना sorry R12 vector equal to KQ1 Q2 upon R का इसको ध्यान किये यहां ध्यास देगे चीज़ को R21 vector के दर यह लिए है यह लिए है तो R21 vector upon R21 vector का mode यह लिची ठीक है चलिए है अब चलते हैं आगे देखे है student । यह R vector कि यह फिजिते हैं यह लेकिनी है डिस्पली स्वक्षट इस एफ लीए कर वेक्टर के लिए सब्सक्राइब अगर इसका मोड देनों माद दुन से होगे ना तो यहां प्रिकल इसकता हूँ R1 वेक्टर माइनस R2 वेक्टर का मोड तो F1 2 वेक्टर इक्वल टो K Q1 Q2 अपोन R1 वेक्टर माइनस R2 वेक्टर का मोड का स्क्वार यह लिजी यह हो गया अब देखिए हमाई पास यह तो अल्रेडी है तो इसको R2 1 वेक्टर अपोन R2 1 वेक्टर का मोड यह ज़िस लिजी आप ठीक है इतना क्रियर इसको और ठीक करते हैं तो देखिए R1 2 वेक्टर इक्वल क्या लिशता हूँ K Q1 Q2 अपोन R1 वेक्टर वेक्टर का Das इसको के लिशता हूँद देखू अपर वाले कू R1 वेक्टर माईनस आपना अपोन यह क्या हा जाएगा R1 वेक्टर माईनस R2 वेक्टर का मोड ठीक है अब इस देटर्स को एकलेयर रड़ मोड देखिए हैं यह आप नोट कर लीज़े फिर आपर से बराफ कर रहाँ सकूं देखिए यहां चलिकेंगे F12 वेक्टर एक्वल टू K Q1 Q2 अपॉन देखिए अब यह रिया हो करें Q हो गया ना R1 वेक्टर माइनस R2 वेक्टर का Q और यह बन गया वेक्टर का मोमें R1 वेक्टर माइनस R2 वेक्टर ठीक है यह पहले फोर्स को में रिपर्ण कर दिया वेक्टर का मैं अब देखिए similarly similarly force on Q2 force on Q2 due to Q1 इसको देखिए तो वह क्या है F2 वन वेक्टर और इसको इस तरह से रिपर्जन कर लेंगे तो कैसे करेंगी और यह आरगे और R2 वेक्टर माइनस R1 वेक्टर यह इसका वेक्टर फॉर्म इनस पर देखिए इसपों कर देखो इस फोर्स में यहां यहां देखे यहां वार्टर मारेस वार्टर है इसका नह्राइक слon वहम समसे है कि אני जो जो दोनौत है दो स्कंसरान क्रीद genetic है तार्यक Happiness में आपसेटेट्छ पर्ार्ग करें से सगते हैं यहां तो यह आपको ध्यान रखना है यह मेन है लास्ट में इसका फाइनल पॉइंट कि दोनों फोर्सेस बहुत दा फोर्सेस आर इकोलिन में इंडियूट बड़ अपोजेट इनर डारेक्शन आप इसको नोट कर लीजिए यह आपका वेक्टर फोर्म अपको प्लांप्स हो है ठीक चलिए अब इसके मुझ पॉइंट्स देख लेते हैं दो पॉइंट चुट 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 देख लेते हमको एक तॉम ने देख ले लेकिन स्कोर देखना रहा है देखें पॉइंट अब ओ यह अजिए टू और कुट को मोग्लांप सब्सक्राइब यह कि क्या कहता है पहला हमें पता है कि क्या आप वन टू जो वेक्टर है वह एक्वड एंड अप्वोजिट के इसका मेले हम क्या वह सकते हैं इसको आप बोल्ड पोर्सेज अब कि आप इक्वल इन मागनिटूड इन डारेक्शन यह तो आपने देख लिया सो कुलाम्स लोग किसको फोल लोगरा देख एक्वलिक फैंगे डारेक्शन किसमें बता और गौन से दूसरा लोग है न्यूटन्स लोग और मौसन न्यूटन का थर्ड लोग मौसन एक्शनेंट सो कुलाम्स लोग और वे न्यूटन्स थर्ड लोग और मौसन तो ध्यान एक्वलिक जो आपका कुलाम्स लोग है वो न्यूटन के मौसन के थर्ड लोग को फोल लोग परता है ठीक है सेट्ड पॉइंट जो हमने देखा वे भी क्या देखें पोर्सेज एक्ट अलोग दे लाइन जोइनिंग पोर्सेज एक्ट अलोग दे लाइन जोइनिंग दे शेंटर्स अफ चार्जिज तो इस आर सेंटर्ल पॉर्सेज तो यह क्या है सेंटर्ल पॉर्सेज थीक है बहुत अच्छे इंपोर्टेट पॉइंट्स है आपको ध्यान में रखने हैं अब इस प्रट हम देखेंगे कुछ और पॉइंट्स अब वो क्या है लिमिटेशन और प्लाप्स लोग तो हम पर्सक्राब्स में उतों संधूल है कि अचशी मचर्फ के सिर्ज कीमा क्यारी क्याय है तो है लॉट्स ऑंच तो पहली क्या है Charges Must be Point Charge Charge must be Point Charge इसको पहला दूसरा Charge must be Point Charge Point Charge के मलब बहुत small size का चार्ज होना चीए बिल्कुल almost point size ठीक है small size चार्ज होना होती है दूसरा Charges must be at rest rest का मतलब stationary यानि aesthetic क्यों stationary क्यों जरूरी इस प्रेट रेस्ट पे क्यों जरूरी है देखें electricity पढ़ रहे है electricity में क्या डिल करें है charge at rest अगर charge मूह कर रहा होगा तो हम मैगनेटिस में जाएंगे ना ठीक है that's why charge must be at rest third student देखें distance between ये रवाद आस दीए distance between charges charges should not be should not be more than nucleus size यहाई कि 10 की पवार माइनस 15 मेंटर से ज्यादा नहीं होनी चीजिए क्यों नुक्लिस का इस क्या होती है 10 की पवार माइनस 15 मेंटर क्यों ऐसा क्यों because because at less than 10 की पवार माइनस 15 मेंटर is strong nucleus force works नहीं होती है क्या मतलब इसका देखें दोनों charge की जो इस की distance है वो 10 की पवार माइनस 15 मेंटर से ज़दा होनी ज़रूरी है स्ट्रेंट अगर इस से कम डिस्टेंस होगी तो ध्यान की strong nucleus force काम करेगा किस पर कुलाम force पर ध्यान के तो यह आपका और रॉल है कुलाम स्लोब और वेक्टर को माव कुलाम स्लोब ठीक है चलिए आगे चलते हैं एक दो नुमेरिकल देख्ले टेंक्स पर ठीक हैं ताकि आपके तोड़ा वोद डाउट डाउट क्लिए हो मैं आपका राउन को सब्सक्राइब नुमेरिकल इसमेट क्यूसर नुमर पास्ट तो प्रोटोंस आपका है र चरॉटोंस पास्टोंस प्रोटोंस आपके लाए आपके ए उस प्रोट रहा बताब्स आपका है तो देखिए कैसे करेंगे दो प्रोटोन करते हैं एक प्रोटोन ये रहा दूसरा प्रोटोन ये रहा प्रोटोन दोलों ये लिजी दोलों की बीच की डिस्टेस कितनी 1.6 मिटर में करना तो रहोगे तो 1.6 इंटू 10 कि पार माइनस 2 मेंटर सिंपल ये डिस्टेस हा लिए है ठीक है करेंगे क्या आपन देखिए कैसे करते हैं ऐन एक एक वाल डूटो के क्यू वन क्यों तो आपाउन आए स्पयर तो आएक एक वेलु की बाइली कितनी देखिए हैं क्यू वन क्या है प्रोटोन क्यूंक क्यू भी एक प्रोटोन तो प्रोटोन के चार्ज के वह बज़ी वह वाकती है 1.6 इंटू 10 कि पार माइनस 19 कूला तो दो प्रोटोन है, तो क्या लिखते हैं, 1.6 into 10 की पाउर माइनस 90 और दूसरे प्रोटोन की वेली भी लिखते हैं, बिल्कुल इस नेट, सिंपल मोह में संदार हूँ, 10 की पाउर माइनस 90, व्लाण, R², R की वेली कितनी है, 1.6 into 10 की पाउर माइनस 2, इसको सोल करेंगे तो आपका ओगा 9 इंटू 10 की पावर 9 इंटू 1.6 इंटू 1.6 इंटू 10 की पावर माइनस 38 बेस सेमे पावर जुट जाएगी स्कोर देखेंगे तो यह हो गया 1.6 इंटू 1.6 ठीक है इंटू 10 की पावर माइनस 4 इससे नोनों कट कर दो तो एक वेली कितने जाएगी 9 इंट्टू 10 की पावर 9 इंट्टू 10 की पावर माइनस 38 10 की पावर पर जाएगा तो 10 की पावर 4 पॉलिटी में जाएगा इसको और सोल चाहँगे तो देखो क्या होगा 13, 13 माइनस 38 करेंगे तो निकना जाएगा 9 इंट्टू 10 की पावर माइनस 25 सोल का ने पावर और नूटन लगजाेगी उनिटप़्स की नटी आहती है नूटन तो यह आपका अंसरों का स्ट्रेंट छीक है यह आपका अंसरों आईगा 9 इंट्टू 10 की पावर माइनस 25 नूटन दिस इस और आंसर आप दिस क्यों सब्सक्राइब क्लेर इस प्रेंट एजी था चलिए आईए एक और क्यों सब्सक्राइब लेते हैं वो तोगा ध्यान देने वाला है देखें चुक्सर क्या है। तू चारज एस 9E & E सेपराइब भी 16 cm now A third charge Q where should be should be placed in between now A third charge Q where should be placed in between these two charges so it remain in equilibrium okay I am I a a an a a a a और यह रहा है इन दोनों की मेच की जो डिस्टेंस वो कितनी है 1.6 सुरी 16 सेंटेमेटर रहे है अब इनकी वीचे मैंने धर्ट चार लिया रख दिया हमें नहीं पता डिस्टेंस क्या है तो इसको मैंने करें लिया एक्स तो यह बच्चिवीटी दिने होगी 16-1 एक्स ठीक है अब देखें क्या हो रहा है कहा रखें कि यह एक्किलीम में रहें तो उसके लिए क्या रहें पेज़े फॉर्स बिट्विन 9E and Q इन दोनों की वीचे में फॉर्स निकाल लेंगे और उसको मैंने माल लिया F1 कुलाम की नियम से K Q1 क्या है 9E Q2 क्या है Q 1 डिस्टेंस कित दूसरा फॉर्स बिट्विंग कितना है किसकी बीच में Q and Q की बीच में निकालेंगे उसको मैंने लिए F2 वो क्या हो जाए के Q E upon 16-X का होल स्क्राइब डिस्टेंस का स्क्राइब अब देखिए क्या पॉर्स लास्ट में इस रिमेंजी इकिलिब्रियम एकिलिब्रियम के लिए F1 equal to F2 कितनी है के 9E Q upon X square के Q E upon 16-X square ठीक है Q से आप Q बीनिस कर दो E से E रटा दो के से K रटा दो बजगे गया 9 upon X square इधर 1 upon 16-X का square तो इसको कैसे लिखता हूं क्या मैंसे लिख दूँ इन दोनों को 3 का पॉल स्क्राइब और ये 1 upon 16-X का square ठीक है इसको सोल करेंगे तो आजाएगा 3 upon X equal to 1 upon 16-X इसको और इदर सोल करेंगे देखिए यहां देखते हैं भी तो क्रॉस मेंटिप्लाइब करना दो और 48-3X equal to X तो 48 equal to 4X तो यहां से X की वेली कितने हैं की 12 cm इस 12 cm का मदब समझो कि जो चार्ज है क्यों यह 9 E से कितने डिस्सेंट्रों आछी है 12 cm की दिस्ट्रों आछी है यह आपका fusion का solution ओके चलिए इस्वेंट नोट कर लिजे